नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। जब भी हमारे घर में छोटे बच्चे का जन्म होता है तो घर में खुशियाँ बहुत आती है। तो आज हम आपको छोटे बच्चों से जुड़ी कुछ खास बातें बताएंगे कि bachho ke sar par होने वाले भौरे या भौरी से आप उनके भविष्य के बारे में क्या जान सकते हैं, इसका मतलब क्या होता है। क्योंकि bachho ke sar par bhanvar या भंवरी के होने से उनके भविष्य पर इसका सीधा असर पड़ता है। तो चलिए जानते हैं, अगर आपके बच्चे के सर पर भी भंवर या भंवरी है या चक्र है तो क्या होगा। कई लोगों को एक भंवर होता है और किसी किसी को दो भी होते हैं, और कई बार ये भंवर सीधे हाथ की तरफ मुड़ता है और कई बार ये उल्टे हाथ की तरफ घूमता हुआ भंवर दिखाई देता है। तो अक्सर आपने किसी बच्चे के सिर के पीछे एक भंवर बना देखा होगा और कई लोगों के एक भंवर होता है तो किसी के दो भी होते हैं। और कई बार ये भंवर, अ, जैसे दाहिने ओर मुड़े या बाएं ओर, तो ये भविष्य के बारे में कुछ खास बताता है। अगर हम सामुद्रिक शास्त्र की माने तो जिस भी व्यक्ति के सिर में एक भंवर होता है वो बहुत ही शांत स्वभाव का होता है और ये बच्चा आगे चलकर अपने परिवार से काफ़ी लगाव रखने वाला और काफ़ी दयालु किस्म का होता है। लेकिन जिस भी व्यक्ति के सिर में सिर्फ एक भंवर है, अगर इनके चीज़ें आप इस्तेमाल करने के लिए इनसे मांगते हैं तो ये तुरंत दे देंगे, क्योंकि ये बहुत ज्ञानी होते हैं। लेकिन जैसे जैसे उम्र बढ़ता है ये बहुत ही ज़्यादा प्रकांड विद्वान हो जाते हैं। पर जिस बच्चे का या व्यक्ति का सिर में दो प्रकार के भंवर बनते हैं तो ऐसे लोग बहुत जिद्दी होते हैं, नटखट होते हैं और अपने माँ से ज़्यादा अपने पिता से प्रेम करते हैं और अपने पिता का आदेश भी मानते हैं। तो इन्हें अपने जिद्दी स्वभाव के कारण जीवन में कभी-कभी हानि भी होती है। और वैसे तो ये दिल के बहुत ही ज़्यादा दयालु होते हैं और ज़्यादातर लोगों का, अ, सम्मान करते हैं, पर हर परेशानी से लड़ने में सक्षम भी होते हैं। तो फिलहाल हम आपसे विदा लेते हैं। जानकारी अच्छी लगे तो लाइक कर सब्सक्राइब जरूर करें और कमेंट में हर हर महादेव जरूर लिखें। धन्यवाद।